हालो दोस्तों नवश्कार पॉलिटिकल साइंस लेर्निंग में आप सही का श्रागत है हम लोग इंडियन पॉलिटिकल प्रॉसेस जो आपके यूजी सी ने यूट एट में है उसको कवर कर रहे हैं जिसमें हम लोग फेमस कमेंटेटर्स आफ इंडियन पॉलिटिक्स को देख आध जो हम लोग देखेंगे मोरिस जॉन्स के पॉलिटिकल आइडियाज को उनके क्या में वर्क रहे हैं उनको सब को जानेंगे तो इस वीडियो का जो कंटेंट है वह पहले इनकी लिए अटियाज क्या थे इनके कुछ प्रीवियस यह कोंश्चल्स भी देखेंगे जो यो मोरिस जोन्स थे जिनको पॉपलर्डी डब्लू एच मोरिस जोन्स भी कहा जाता है इनका जो जन्म होता है एक अगस्त निससो अठारा को होता है कमर्वन सेंसायर वेल्स यूके में होता है इनकी जो एजुकेशन होती है इन्वेस्टी कालेज हैं स्टीड लंदन स्कूल्स इकोनामिक्स और क्राइश्ट कालेज कैम्प्रिस से होती है यह इंडियन आर्मी में लेटिनेंट करनल के रूप में पब्लिक रेशन डारेक्टर्स के रूप में सर्व करते हैं 1941 से 1946 तक यह कांस्ट्यूशनल एडवाइजर भी रहते हैं वासराय आफ इंडिया के 1947 में यह 1946 से 1955 तक जो है तो लेक्चरार रहते हैं पॉल्टिकल साइंस के लंदन स्कूल साफ एकोनामिक्स एल एस इमें यह प्रोफेसर साफ पॉल्टिकल थारी एंड इंस्ट्यूशन्स अट इंवस्टी आफ देर्विन में कार करते हैं 1955 से 1965 तक यह प्रोफेसर साफ कामन विल्थ एंड कंपरेट्व पॉल्टिक्स के जो 1964 से 1985 तक जो तो यह इसके एडिटर रहते हैं यह वर्क करते हैं इंडियन पॉल्टिक्स पर साथ साथ यह इंस्पार्ड है रजिनी कोठारी के वर्क से अब लोग इनके जो मेजर्स वर्क्स हैं उनको देख लेते हैं यह लिखते हैं उकनी बुक्स पॉल्यमेंट इंडिया नाइटीन फिप्टी सेवन में दि गवर्मेंट एंड पॉल्टिक्स ऑफ इंडिया लिखते हैं 1964 में इंडिया आज पॉल्टिकल मिरेकल्स जो लिखते हैं 1966 में लिखते हैं पॉल्टिकल्स पॉल्टिक्स में इंडियन यह लिखते है 1978 में decolonization and after the British French experience जो बुक लिखते हैं ये 1980 में लिखते हैं from Rhodesia to Jimbombay behind and beyond Lancaster house ये 1980 में ये बुक लिखते हैं ये बुक आप से लोग याद कर लिजेगा आपने notes में लिख लिजे ताकि जो आपकी ग्यांस में मदद करें अब देखते हैं इनके political ideas क्या थे मोरीस जौन्स जो अपना भुक लिखते हैं the government and politics of इंडिया 1964 में ये Mediating framework की बात करते हैं इनका मानना था कि जो government है और movement हो रहा है इंडिया में वह उसके बीच एक Mediating framework के ढाचे के अंदर ये कार कर रहे है Mediating framework का क्या मतलब है Mediating framework मतलब है कि institutional जो रिस्ट्रेइन है government और movement पे लगाया गया है यह जो इस्ट्ट्यूशनल रिस्ट्रेइन या अरोध जो लगाया गया है Constitution दपार्लिया मेंटर सिस्टम और जजूसी के द्वारा लगाया गया है यह को यह मद्धिस्थता framework या Mediating framework मेंटर भी कहते हैं यह सुमल ब्रेट्इस इंडियाथ स्ट्रेशी गवर्मेंट था उसमें जो गौवर्मेंट करते हैं उसको बाहर लेकिन बाती के बाद कि अंदर और बाहर का मूपमेंट रहा है यह तो कहते हैं कि यह जो प्रांस ऑर All सोम कोनामिक डिवीजन जो इंडियान क्लास में उसकी वजह से हुआ है जिसमें कास्ट हो गया लीज्ट हो गया रिजिनल जम हो गया ने छेत्रवाद हो गया यह सबकी वजह से यह मूवमेंट आये हैं जो एक्ट करते थे इन फार्मल पॉल्टिकल प्रोश्र ग्रूप के रूप में इनका मानना की दवाव शमौ के रूप में कारे करते थी इसे भी फोर्स इनके अंस्वार जो इंडियन प कांग्रेस सिस्टम के रूप में इसको देखते हैं जो कांग्रेस सिस्टम वर्ड यूज किया था सब इस्तमाल किया था रजनी कोठारी के दौरा इस्तमाल किया गया था 1966 को मोरिश जौंस लिखते हैं कि इंडिया अचीव पोल्टिकल इस्टेविल्टी विद्स इस्टेविश्मेंट फ्री और फ्रीली मॉविंग पोल्टिकल सिस्टम की वज़ए से इस्टेविश है उन पार्टी सिस्टम पर उनका क्या व्यूव है देख लेते मोरिश जो तो सुनका अफकर हएं रजनिक स्टेविश मैं जौन पार्टी सिस्टम है वह इंडिया के जो डॉमिनेंट पार्टी सिस्टम है उस्से विलकुल अलाग है रजनिक उथारे इस तामाइ报 कि जो डॉमिननेंस था उसको कांगरेस का उमीननेंस लिए से सिस्टम कहते हैं साथ कि165 three thoughts of political activities यह politics in India की जो लइंगेज है उसके बारिंगस करते है यह त्य legacy कॉन कोन एंगिगेज थी पहला था ध्यक्ते की धनल और लेंगवेज का यूज किया जाता उंचल अिसądर सब्सक्राइशन से इंफ्लिएस्टे डूसरी जो language की बात करते हैं इसमें कहते जो पॉल्टीम को लेकर होती थी लोग सफ ज़े सक्वय स्फ चैनित्व खास की ति और इसमें कहते हैं कि जो अन्न दो करने वाले लोग हैं वो इसका इस्तमाल वो भी इसका इस्तमाल करते हैं इस अब लोग देख लेते चैनले पाटी पर सभूंपर हई इन्टि legate है ुकान्ग्रीयक्न वे घृति करतेथ हैं कि जो प्लीटिकल इस्टिवल्टी और स्टिटूशन विलिडिंग में अच्छा काम कियो जिसको प्लीट कल मीरेकल भी मानते हैं ठीक ना इनका मानना कि जो कांग्रेस पार्टी थी यह इस मिरेकल आफ मिरेकल का हर्ट थी यह साथ यह मेरी जौन्स जो है तो फेडरलियम रप्रेजेंटेटिव इंस्ट्यूशन सोसल चेंज ग्रूप में को कहते हैं कि यह नहीं फ्लरिस होता है यह जो कांग्र साथ ही साथ मोरीज जौन्स तीन ओपनेस की बात करते हैं थ्री काइंट के ओपनेस कांग्रेस के इंदर पहला तो इसमें दो मुवमेंट इन आउट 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 अप दा आर्गनाइजेशन से अंदर और बाहर जाने का मुवमेंट फ्री था दूसरा जो था इस ओपन करने के लिए ओपन थी साथ इसन पार्टी थी और में अलतरनेियर देने में मदद कर रही थी कुछ बैलन्स ब्थ्विएं डिमोक्रेसी काश्ट रिलिजन एंड डिमांड या जो तंतर है काश्ट है जाती है रिलीजंस है धर्म है और च्ट्री डिमांड से मागे उनमें बैलेस्ट बनाने में सक्सेस्फुल रही है कांग्रेस अब इनका व्यू आंग फ्रेटरलिजम देख लेते हैं फ्रेटरलिजम के बारे मोरीज जांस जो तो प्लानिंग कमिशन को प्राइमरी फोर्स मानते हैं जो सेंटर स्टेट्स के बीच के रिलेस्टन स्मूथली चल रहा है उसके बीच में और साथ साथ कहते हैं कि यह प्रमोट करती है को आपरेटिव फ्रेटरिजम सब्द है इसका इस्तेमाल किया था ग्रेविंट आश्टिन के द्वारा साथ साथ यह मानते है कि जो प्लानिंग कमिशन से यह कुछ एरिया में सेंटर और स्टेट्स के बीच बैलेंस बनाने काम करता है जिसी को कहते हैं यह बार्गैनिंग फ्रेटरिजम आप निए भी होता है कि जो सेंटर और स्टेट्स के बीच बार्गैन का करेक्टर रखे साथ इस साथ मोरीज जॉंस नहरूवियन जो पीरिएड है उसको नहरूवियन प्रिसडेंसी सिस् साथ इसाथ इज्जय प्रकाश नारायन को द अनहपी फिलोसफर भी कहते हैं यह 1947 से 1967 तक जो पार्टी सिस्टम इंडिया में काम करी थी यानि कांग्रेस का जो डोमिनेंस था उसको डोमिनेंट पार्टी सिस्टम डिस्क्राइब करते हैं अब हम लोग देख लेते हैं प्रीवियस यह कोस्चन्स जो यूजी सिनेट इक जांस में आये हुए हैं पहला कोस्चन है जो यूजी सिनेट दिसंबर 2014 में पूछा गया था कि कोस्चन है हूँ आप फालोइंग गेव दा आइडिया शेंटली आइडियम इन इंडियन पोलिक् इस फिर है लिस्ट दो लिश्ट दी हुई है उल्येदेग उसमुह ऍपको इसको ऑफॉराइं प्रोच से अप्रोच को दिया हुआ हुए और दूसरी लिश्ट है उसमें नेम उबूक दिये हुए है। disrupt in Ans स्ट्रीट्स के जो भूख है उसमें इतिहासी का प्रोच का वो प्रियोग किये थे इस्टिटूशनल अप्रोच इस्टिटूशनल अप्रोच को इस्टिटी करते है मोरीस जान्स अपनी बुक कॉरल्या मेंटिन इंडिया तो जैसे देख लेते है वह मेंडीयाटिंग फ्रेंबर की प्लानिक क्मिशन की बात करते प्री इंडिपंडेंटेंट और पोस्तु इंडिपंड़न्डेस गवर्मेंट की बात करते तो यह ने तब पार्लिया में इंडिया जो मोरीस जांस के द्वारा भूक लिखी गई थे इस्टिशनल अप्रोच यूज किया गया था इंडियन पॉलिटिक्स को अध्यान करने के लिए रिपब्लीक आफ इंडिया जो बूख है यह एलेन गेटलहिल के द्वारा लिखी गई थी इसमें इंडियन पॉलिटिक्स को अध्यान करने के लिए प्री और पोस्ट इंडिपेंडेंडेंस जो तो इंस्टिशनल फ्रेमबर करेंबर का क्या था मोरीस जोंस ने किया थे यहां पर करेक्ट होगे जुलाई 2018 में युजी सिनेट की एक्जाम्स में कोश्चन आया था और मैस था मैस करना है लिस्ट एक लिए लिस्ट यह में आपकैज फांग्स दिए हों लिस्ट तो में आपके बुक दिए होतों इसम में लिखते हैं यंधियान प्ड़िक्स ऑंडिया यह लिए जो लिए आथरुप यहाँ पर आप देख लीजिएगा ग्रेविन आस्ट़्िफ और आई वर जैनिक सम करेक्टिस्टिक आफ इंडिया थार्ड को स्ट्रेटिस्टिक आपको प्रैक्टिस कुछ दिये हुए हैं इनको आप लोग देख लेना है ताकि आपके आपके कांसेट हो जाए तो पंचायती राज इंस्ट्यूशन को साइलेंट रेवलूशन किस ने कहा है इंडियन सुसाइटी का तो यह मोरीश जौन्स ने कहा है पिर इसके लावा यहां असार्शन रिजन्स का कोश्चन दिया हुए उसको आप लोग करिए अकार्डिंग टू मोरीश जौन्स कांग्रेस सीचे ओपन पोल् इसन था पार्टी के तो वह भी सही है तो यहां पर असर्शन और उसका रीजन भी सही है तो जो आपका एंसर होगा वह बोथ एंड यह आरा टूर आरीज करेक्ट एस्प्लानिशन अफ ए को निक्स्ट नेक्स्ट औरल्च सेंडिया अपको पता करना कशन 2 औरल्च से मरें सेकंड हिस थो लान करेक्ट आप प्राइमरी रूप से तो प्लानिंग जो तो सेंटर स्टेट के लिए कार कर रहा था प्राइमरी रूप से से तो प्लानिंग तो से नेक्स्ट कोष्चन है वं यहां पार सट्राइम डिया है और रीजन दिया है आपको उसको देखना है पहला सरस्ट किया है मोरीस जोन हेल्ड बैट इंडियान पोलिटिक्स आज इंट्रैक्शन आप government and movement within a mediatin framework यह statement सही है वो मेडियेटिंग framework में बाते हैं कि government और जो movement है उसके बीच interaction है साथ जो region बताते हैं इसका mediatin framework क्या है mediatin framework इंस्ट्यूशनल रिस्ट्येंस जो गवर्मेंट और मुव्मेंट दोनों पर लगाया गया है इसके दोरा constitution पालियमेंटरि सिस्टम और जो जो से कि दार रहा तो यह इसका रिजन भी करेक्ट है तो यहां पर आपका असर्शन और रिजन है दून जो तो तो correct है और यह रिजन जो तो correct explanation है एक है next question है अलएक जोंस एक और दो तो डिस्टेंस जोंस ने किसको कहा है तो वह जो बिन भा वावे को कहा है में है कि मैसिन्ट करना है एक और दो टिस्ट एक में जो हतो इक बुख्स दी हुए लिस्टू में उसके आथर्स दिये हो आपको मैच कराना है तो कास्ट इन डियान पोल्टिक्स जो जो लिखा जाता है वो कि रजनी कोठारी के द्वारा लिखा जाता है पॉल्टिक्स मेंली इंडियान जो मोरिस जोंस के द्वारा लिखा जाता है ठीक माइनर वीनर लिखते हैं देशाइल्ड एंड स्टेट इन इंडिया काश्ट फैक्षन और पार्टी इंडियान पॉल्टिक्स जो लिखा जाता है यह पाउल ब्रॉस के दौरा दिखा जाता है यहाँ पर एक्स्प्लानेशन देख लेते हैं मोरीज जॉंस लिखते हैं इंडियन पॉलिटिक्स में लिखती है तो आप लोग इनको लिख लीजिए नोट्स बना लीजिए तो धन्य बाद दोस्तों यह था हमारा मोरिश जोंस पर वीडियो आपको यह वीडियो कैसा लगा है आप अपने कमेंट्स के माध्यम समय जरूर बताइए साथ आप हुमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि जो आगे आने वाली वीडियों है इस तरह की पॉलिटिकल साइंस की वह आपको मिलती रहें और हमारे चैनल मिजदा के आप लोग इंटरनेशनल रिलेसंस के पी वाई कू स्वाल कर सकते हैं वेस्टन पॉलिटिकल स्वार पे क्यों है वेक्ट्सक्राइब कर लेक्यू